जय हिंद everyone, I welcome you all to my YouTube channel English from Basic by Nagendra sir. मेरे प्यारे बच्चों, मेरे मित्रों और प्यारे देशवासियों, एक बार फिर से मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। अगर आप इस चैनल पर नए हों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे भविष्य में आपको सारे वीडियोस मिलते रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास एक बहुत ही मोटिवेशनल और इमोशनल टॉपिक के साथ। जी हाँ मेरे बच्चों, आज मैं बात करने जा रहा हूँ Julius Caesar की। विलियम शेक्सपियर द्वारा लिखा गया एक बहुत ही फेमस ड्रामा Julius Caesar. अगर बात हो Julius Caesar की तो Julius Caesar में इस, इस ड्रामा में यूज किए गए quotations को हम भूल नहीं सकते। जी हाँ मेरे बच्चों, इस ड्रामा में जो quotations यूज़ किए गए हैं विलियम शेक्सपियर के द्वारा, पढ़ने के बाद या सुनने के बाद मेरे बच्चों, मैं विश्वास है मेरा आपको लगेगा कि इमोशनली आप इस ड्रामा से, इन कोटेशन से जुड़ गए हैं, अपने आप को जुड़ा हुआ महसूस करेंगे। तो चलिए देर नहीं करेंगे, अब शुरू करेंगे। बिल्कुल अगर पहला कोटेशन देखा जाए तो yes, the evil that men do lives after them, the good is often interred with their bones. बुराई हमेशा मरने के बाद भी लोग गाते रहते हैं, हमेशा ये इतिहास गवाह है, समाज का यही दस्तूर है। मरने के बाद भी लोग बुराई गाते रहते हैं, लेकिन अच्छाई मरने के साथ दफन हो जाती है। मार्क एंटनी बोलता है रोम वाल, रोमवासियों के सामने कि मेरे प्यारे देशवासियों, जैसा कि सबके साथ होता रहा है, Julius Caesar के साथ भी वही होगा। जब Julius Caesar को बहुत बेरहमी से मार दिया जाता है, उसका कत्ल कर दिया जाता है, तब मार्क एंटोनी खड़े होकर के सबके सामने बोलता है कि मेरे देशवासियों, the evil that men do lives after them, the good is often interred with their bones. अच्छाई हमेशा मरने के साथ दफन हो जाती है, लेकिन बुराई मरने के बाद भी लोग गाते रहते हैं। तो यह Julius Caesar के साथ भी होना था और हो रहा है। अगला जो कोटेशन था क्या था, बहुत ही एनर्जाइजिंग। जी हाँ, बहुत ही energising. Cowards die many times before their deaths, the valiant never taste of death but once. कायर मरने के पहले कई बार मरते हैं, लेकिन जो योद्धा होता है वह जीवन में मात्र एक बार मरता है और वही अंतिम होता है। जी हाँ, डर डर कर जियोगे तो जीवन तुम्हारा मरना ही हो जाएगा, हर क्षण मरते रहोगे। यह कोटेशन Julius Caesar बोलता है अपनी वाइफ से, कैलपुर्निया से बोलता है कि जब कैलपुर्निया उसको बताती है मेरे प्राणनाथ आज आपको सीनेट हॉल नहीं जाना चाहिए, मत जाइए बाहर, क्योंकि आज रात को मैंने जो सपना देखा है वह बहुत ही भयानक, बहुत बुरा है, आपको सीनेट हॉल नहीं जाना चाहिए। तब Julius Caesar बोलता है बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ में, cowards die many time before their deaths, the valiant never taste of death but once. कायर मरने के पहले कई बार मरते हैं, लेकिन योद्धा जीवन में एक ही बार मरता है और वही अंतिम होता है। तो रियली यह अगर देखें वास्तविक जीवन में तो सत्य बात है, डर डर कर जीने का मतलब जीवन भर मरते ही रहोगे, और जीवन में निडर होकर जियोगे तो जीवन आपका इस तरह का नहीं होगा। अगला कोटेशन क्या है, Yes, when beggars die there are no comets seen, the heavens themselves blaze forth the death of princes. और फिर कैलिफोर्निया कहती है, मेरे प्राणनाथ आप भूल रहे हैं, शायद आपको पता नहीं, अगर बात हो छोटे मोटे आदमियों की, बात हो भिखारी जैसे लोगों की, माफ़ कीजिएगा मैं किसी का उपहास नहीं, मैं भिखारी कहकर या गरीब कहकर किसी का उपहास नहीं उड़ा रहा हूँ मेरे बच्चों, मेरे मित्रों, यहाँ पर मैं केवल उन्हीं कोटेशंस को एक्सप्लेन कर रहा हूँ जो Julius Caesar में लिखा गया है। जी हाँ, when beggars die there are no comets seen, the heaven, heavens themselves blaze forth the death of princes. अगर बात हो गरीबों की, बात हो गरीब टाइप के लोगों की, बात हो छोटे लोगों की, तो उनके मरने से कोई प्रभाव नहीं पड़ता। लेकिन अगर बात हो बड़ी शख्सियत की, बात हो किसी प्रिंस की, बात हो किसी प्रिंसेस की, बात हो किसी किंग की, बात हो किसी ग्रेट पर्सनालिटीज़ की, तो सामान्य लोग तो छोड़ो, यहाँ तक कि हीवन, ये प्रकृति भी कुछ एंडी कुछ न कुछ संकेत देने लगता है। अगर कोई बड़ी शख्सियत की मृत्यु होने वाली है तो यहाँ तक नेचर, प्रकृति, हेवन, हर जगह से कुछ न कुछ संकेत मिलने लगता है, कुछ अनहोनी होने वाली है। यहाँ पर कैलपुर्निया यही बता रही है कि मेरे प्राणनाथ, जिस तरह मैं स्वप्न देखी हूँ यह साधारण नहीं है, क्योंकि यह बात है किसी एक महान शख्सियत की, और जब बात, बात हो महान शख्सियत की तो चारों तरफ से कहीं न कहीं से आपको इंडिकेशन मिलने लगता है, संकेत मिलने लगते हैं, अशुभ संकेत मिलने लगते हैं। तो उसको समझा रही है कि ये सब अशुभ संकेत हैं। वो कह रही है यह किसी सामान्य आदमी के बारे में बात नहीं हो रही है। When beggars die there are no comet seen. और अगर कमेट की बात करें और अगर टूटते हुए तारे की बात करें तो यह सामान्य लोगों के लिए नहीं होता, कोई बड़ी शख्सियत। वैसे भी सामान्य हम आप अगर गांव में, चूँकि हम गांव में क्या हर जगह कभी-कभी शाम को अगर कोई पिंड, उल्ट का पिंड दिखता है या कोई टूटता हुआ तारा दिखता है तो लोग कहते हैं कि कोई बहुत ही महान आदमी था जो मर गया, जिसकी आत्मा जा रही है। तो किसी महान आदमी की बात होती है तब ये कहा जाता है। इसीलिए कैलपुर्निया उसको समझा रही है, अपने, अ, Julius Caesar को बता रही है कि मेरे प्राणनाथ, मेरे हस्बैंड, मान जाइए, मत जाइए, ये किसी सामान्य आदमी के बारे में नहीं है। ऐसा सपना अगर आ रहा है तो निश्चित रूप से सही हो सकता है। लेकिन फिर भी Julius Caesar नहीं मानता और जाता है, और अंत में वही स्थिति होती है जैसा कि स्वप्न में वो देखी थी, उसकी मृत्यु हो जाती है, मारा जाता है बेरहमी से। अगला कोटेशन, जी हाँ, अगला कोटेशन जितना छोटा दिखने में है मेरे बच्चों, शायद उससे कहीं ज़्यादा इमोशनल है। आप, आपको लगेगा आप इमोशनली पूरी तरह से अटैच हो रहे हैं इस ड्रामा से। यह, यह कोटेशन Julius Caesar के द्वारा बोला गया था। जी हाँ मेरे बच्चों, आपको सबसे ज़्यादा दुख या दर्द कब होगा? जब आपका सबसे प्रिय, आपको जो सबसे ज़्यादा मानता हो या आप जिसको सबसे ज़्यादा मानते हो, जिसको आप सबसे ज़्यादा प्रेम करते हो, जब आप वो, जब वह आपको धोखा देता है तो आप पूरी तरह से टूट जाते हैं, आपका दिल टूट जाता है। मरना तो अच्छा है, कोई जान से मार दे ठीक है, लेकिन आपका जो सबसे अच्छा मित्र हो, जिसको आप बहुत प्यार करते हैं, जिस पर आप बहुत विश्वास करते हैं, अगर वह आपको धोखा देता है, दुश्मनों से ज़्यादा आपके गलत, दुश्मनों से ज़्यादा गलत व्यवहार आपके साथ करता है, तो शायद आप यह नहीं सहन कर पाएंगे। आप मरना बेहतर समझेंगे बजाय यह सहन कर पाएँ कि आपका सबसे अच्छा मित्र, सबसे लविंग फ्रेंड आपको धोखा दे रहा है। जी हाँ मेरे बच्चों, यह बात उस समय की है जब जो कुछ कॉन्स्पिरेटर थे, कुछ लोग इन्वॉल्व थे एक प्लान में, जिनमें कास्का, मटेलियस, सिम्बर, सिन्ना, ये सारे लोग मिल करके ब्रूटस, जो कि Julius Caesar का सबसे अच्छा मित्र है ब्रूटस, सोच लीजिए मेरे बच्चों, Julius Caesar का सबसे अच्छा मित्र ब्रूटस है, लेकिन क्या हो गया, कैसे उसके माइंड को वॉश किया गया, कैसे उसके दिमाग को चेंज किया गया, और ब्रूटस अपने सबसे अच्छे मित्र Julius Caesar का सबसे प्रतिद्वंदी बन जाता है, एनिमी बन जाता है। बड़ी लंबी कहानी है, मैं एक वीडियो बनाऊंगा स्पेशली Julius Caesar के बारे में, तो आपको बताऊंगा पूरी कहानी। लेकिन शॉर्ट में यहाँ यही जानिए कि सारे लोग मारना शुरू करते हैं। एक प्लान बना था कि Julius Caesar सीनेट हॉल आएगा, उसी समय इसको चाकू घोंप करके मारना है, खंजर से सब लोग मारेंगे, कास्का, मटेलियस, सिम्बर, सिन्ना सब लोग मारेंगे। उसी समय जो ये ब्रूटस भी मारेगा, जो सबसे अच्छा मित्र है Julius Caesar का। तो ध्यान दो यहाँ किसी की बात से, चूंकि Julius Caesar को पता था ये सब हमारे एनिमी हैं, ये सब हमारे दुश्मन हैं, सिन्ना, मटेलियस, सिम्बर, कास्का, ये सब हमारे एनिमी हैं, ये सब हमारे दुश्मन हैं। तो जब आपको पता है कि ये हमारे दुश्मन हैं, ये हमको मारेंगे, तो आपको दुख नहीं होगा। लेकिन अगर आपका सबसे अच्छा मित्र अगर खंजर उठाए, आपको मारने के लिए आगे दौड़े, तो आपका, आप पूरी तरह से टूट जाओगे। सेम वही स्थिति होती है Julius Caesar के साथ। सारे लोग मार रहे थे खंजर भोग भोग करके, बड़ी बेरहमी से उसका, उसका कत्ल कर रहे थे। कुछ नहीं बोला वो, शांति से देखता रहा। Julius Caesar अपने ऊपर हो रहे अत्याचार को देखता रहा। लेकिन जब उसका सबसे अच्छा मित्र ब्रूटस जब खंजर भोंकता है उसको, तब Julius Caesar टूट जाता है, उसका दिल टूट जाता है। फिर Julius Caesar बोलता है, Et tu Brute, Brutus you too, मेरे सबसे अच्छे मित्र, मेरे अभिन्न अंग, मेरे बेस्ट फ्रेंड, मेरे क्लोज फ्रेंड, मेरे सखा, मेरे मित्र, तुम भी मुझे मार रहे हो, जिस पर मेरा सबसे ज़्यादा विश्वास था, तुम भी, तब मुझे निश्चित रूप से मर जाना चाहिए। इसके बाद का सेंटेंस यही था। तब उसने कहा तो मुझे निश्चित मर जाना चाहिए, मेरा ज़िंदा रहना तब ठीक नहीं है अगर मेरा सबसे अच्छा मित्र मुझे आज मार रहा है। इसके बाद Julius Caesar तुरंत गिर जाता है और तुरंत प्रा-, प्राण त्याग देता है, यानी, यानी वह मर जाता है।
तो इसके बाद एक और कहानी आगे है, बहुत ही इमोशनल है, तो कभी मैं आपको Julius Caesar की कहानी जब बताऊंगा तो बताऊंगा। चलिए अगला कोटेशन देखते हैं। Yes, of all the wonders that I yet have heard, it seems to me most strange that men should fear seeing that death a necessary end will come when it will come. Julius Caesar कहता है, पता नहीं मुझे क्यों समझ में नहीं आता एक बात, मुझे एक बात पर, यस, मुझे इस बात, एक बात समझ में नहीं आता, जब लोगों को यह पता है कि सबको एक दिन मरना ही है तो डर किस बात का। यस, मैं एक बात से बिल्कुल पूरी तरह से सरप्राइज हूं, मुझे समझ में नहीं आता लोग क्यों डरते हैं जब लोगों को यह पता है कि मृत्यु नेसेसरी है, मरना निश्चित है। उसने कहा it's necessary and, अगर अंत निश्चित है तो डरना किस बात का यार, मरोगे तो मरोगे ही, डर डर करके क्यों जी रहे हो। इसीलिए उसने कहा cowards die many time before their deaths, कायर मरने के पहले कई बार मरते हैं। तो मरने का जो डर है ये हमेशा तुम्हें मारता रहेगा। इसलिए ये तो बहुत आश्चर्यजनक घटना है जो लोग मरने के बारे में सोचते रहते हैं कि मर जाऊंगा, अरे ये तो पक्का है मरना ही है, तो डर किस बात का, आश्चर्य इसमें क्या है। What is surprise in this, इसमें क्या सरप्राइज है, इसमें आश्चर्य क्या है, मरना तो है ही। तो मेरे बच्चों ये फेमस फाइव quotations थे जो मैंने Julius Caesar से उठाया था, लिया था और आपको यहाँ बताया। मेरे बच्चों अगर आपको अच्छा लगा हो मेरे मित्रों, ये जो quotations मैं आपको यहाँ एक्सप्लेन किया हूँ, तो प्लीज़ कमेंट में आप अपना फीडबैक दीजिएगा, मुझे अच्छा लगता है कमेंट पढ़कर आपका। और फिर मैं जल्द ही इसके, इसका कंप्लीट वीडियो Julius Caesar का मैं लाऊंगा, जिसमें पूरा समरी होगा Julius Caesar का, और आप भी आप अच्छे से एंजॉय कर पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। और।